एक फ्रेंड्स ये है पिछली क्लास ज में दिए गए सेंटेंसे के आंसर आप अपने बनाए हुए आंसर से इसको ट्ली कर लेना और जहां पर भी गलतिया हो वहां correction कर लिना है हैंगे फ्रेंड वालकम तू दर डेस्क देवा एंग्लिश स्पकन क्लास फ्रेंड्स प्लीज आप लोगों से एक रिक्वेश्ट है कि मेरी टीचिंग कैसी है मैं कैसे पढ़ा रहा हूँ आप लोगों को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है मिस कहीं औरम से कुछ कमिया है तो फीक लग रहा है आपको भी कमेंट करो अच्हा नहीं लग रहा है वह को रह था मिद्स क्षरेक्ट आप में करोगे रिक्वेश्ट है कि में अपने जो भी है सोचते हैं आप हमारे कलास के बार में मेरे बार में या मैं अच्छे टीचिंग कर रहा हूँ या आपको अच्छे से समझ में आ रही है आपकी English Improvement हो रही है की नहीं हो रही है आप comment करो friends Okay friends तभी मेरा भी होसला अबजाई होगा आगर मैं अच्छा पढ़ा रहा हूँ आपको फाइदा हो रहा है आपके इंग्लिश में इंप्रूब्मेंट हो रही है तो मेरा भी वह उसला बढ़ेगा तो चलिए हम आज ज्यादा देर नहीं करते हुए आज की क्लास शुरू करते हैं अगाज कु고 प्रेंट्स है अब तक हम ने आपको पड़ाया हैज है थैं प्रूंस और आज हम पडहाएं के है जई हैव का फ्यूचर पास रहेगा पास होगा पास होगी पास पास रहेंगे इस तरह से संतर से जाते तो किस से से बनाते हैं चलिए आई देखते। है है और है पाठ का पास फूचर। पास रहेगा पाष रहेगी पास होगा पास होगी ठीक हूग फेड़कर इप्रफीन नहीं होता है ठीकर फ्रेंट्स इसमें हमेशा है लगेगा और शैल और विल कहां लगता है वह आप अच्छी तरह से समझ चुके होंगे ठीकर फ्रेंट्स तो चलिए हम संटेंस बनाते हैं मेरे पास एक और होगी आई शैल है अगार इसका हम शॉट फरम क्या लिखेंगे आप आपको पता है I'll have a car. शिंपद. I'll have a car. ठीक है अब शॉट फरम का ज्यादा इस्तमाल करने के कोशिश करो क्योंकि यह बोल चल में ज्यादा तर शॉट फॉर्म ही चलता है और बोलने में भी अच्छा लगता है शॉट फॉरम है I'll have a car. I shall have a car. ये काफी लंबा लगता है न He will have a bungalow. ठीक है, friends? या short form. He'll have a bungalow. ठीक है, friends? हमारा देश के पास काफी धन होगा. तो आर कंट्री विन हैव काफी मेंस इनफ. पर्याप, इनफ वेल्ट. ठीक है, friends? बिल्कुली simple है. कोई भी confusion नहीं है, इसमें. किसी भी तरह की confusion होने वाली बात ही नहीं है इसमें. Simple है. शेल और विल का इस्तमाल आप अच्छी तरह से समझ चुके हैं. और उसके बाद have लगाना है. तो शेल और विल लगात और have लगा देजिए. बस. Simple है. अब यहां इसका negative, interrogative question और सब सिखते जाएंगे आजी. हम इसका negative, negative लेते हैं. subject plus shell, will, plus not, plus have, plus object, plus others. ठीक फ्रेंट्स? तो अब फास्ट लिख रहा हूँ. मेरे handwriting अगर समझ मना आ है तो comment box में मुझे बताना जरूर कि आपकी handwriting समझ मने आ दिया है. तो मेरे handwriting पूर है. तो उसके पास car नहीं होगी. He will not have car. इसका short form क्या होगा, friend? He'll, ऐसा होगा? No. ऐसा नहीं होगा? He won't होगा. He won't have car. ठीके, friends? अब भी हम इसका interrogative लेते हैं. एक-एक sentence इसे में समझने के लिए काफी है. ज्यादा तर ज्यादा sentences बना के वीडियो को लंबानी करना है. तो एक-एक sentences समझने के लिए काफी है. दोगो आप. He will not have car. या He won't have car. या तो आप शॉर्ट फार्म से बनाओ He won't have car. या और He will not have car. ठीके, interrogative लेते हैं. क्या तुम्हारे पास पैसे रहेंगे तो विल यू हैव मनी या शॉर्ट फार्म क्या होगा इसका शॉर्ट फार्म कुछ होगा शॉर्ट फार्म नहीं होगा फ्रेंट्स इसमें क्यों कि नेगेटिव नहीं ही है. अब इसको लिख लो अची तरह से और समझे लेना. अभी हम नेगेटिव एंट्रोगेटिव का ही हम एक शॉर्ट फार्म क्या तुम्हारे पास पैसे लेता है. नहीं होगे इसमें नेगेटिव आया. तो विल यू नॉट हैव मनी फ्रेंट्स मने आपको बताया था हूँ कि एंट्रोगेटिव में नेगेटिव आता है. यह question word में negative आता है तो हम जो फर्स फर्मूला उसकी सबस अगर बनाते हैं तो इसमें subject के बाद ही हमेशा note आएगा न कि have के बाद इसको अगर हम short form लेना चाहेंगे तो won't you have money ठीक है प्रेंट्स तो इसको आप लिकलो अज़ी तरह से कि एक sentence काफी है समझने के लिए फ्रेंट्स तो इसको आप लिखलो कि अधिने question words पर चलता हूँ question words का फर्मूला में इस है इंट्र गेटिव के पहले question लगा दो तो उसके पास कार कब होगी तो when will he have car है ना राजू के पास पैसे क्यों नहीं रहेंगे तो why will Raju not have money ठीक के रहें ठीक के रहें नहीं है एक है ठीक के रहेंगे इसका शूट्फु ना राजू have money ठीक है फ्रेंट समझ में आ रहा है ना फ्रेंट आपको यह बिल्कुल ही सिंपल है और उसमें कुछ भी नहीं करना है बस वही सब सारे के सारे making formula negative question और सारे के सारे making formula एक ही है बस helping verb change होता है बस उसमें भी वही formula है ठीक है फ्रेंट्स तो फ्रेंट्स आज के लिए इतना ही तो फ्रेंट्स मैं आपसे एक बार फिर से कहना चाहूँगा कि हम class के ending में जो कुछ भी sentences देते हैं आपके homework के लिए आप उसको अच्छी तरह से बनाया करो समझ कर और next classes में जो हम उसका answer बताते हैं उससे आप तैली ज़रूर किया करो ठीक है फ्रेंट्स यह बहुत ही ज़रूरी है फ्रेंट्स अभ्यास बहुत ज़रूरी है प्रेक्टिस मेक्स में परफेक्ट्स आप जानते हैं अचीतर से कि आदमी किताबे पढ़के डिग्रिया लेकर नहीं सिखता बलकि प्रेक्टिस से सिखता है काम से सिखता है अभ्यास सिखता है आप किसी चीज़ की भी आप डिग्री ले लो यही rules होता है यही law चलता है कि अगर आप practice करते रहो if you are continue to practice you will definitely learn English ठीक है friends तो जाते जाते मैं फिर से उन दोस्तों से request करना चाहूँगा कि जिन लोगों ने अभी तक हमारा channel subscribe नहीं किया है please उनसे request है कि हमारा channel subscribe कर ले और bell icon को भी click कर दे ठीक है friends आप तक एवीडियो देखने के लिए thanks thanks a lot धन्यवांत friends here आपका आज का homework इन sentences को आप अच्छी तरह से समझ कर बनाना और next classes में जो हम इसके answer देंगे उससे आप tally करना ठीक है friend bye